यहां बढ़ गए और हम बहए गया यहां पर आई यार के स्टुडेंट चलिए सबसे पहली चीज़ आई यार का जो बात करते हैं तराश्टी संबंद को लेकर आप स्टुडी करते हैं ना आई यार के बारे समझते या जानते हैं क्या आई यार है क्या बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है कोबिट-19 के इंग्वैक के दोरान भी बहुत सारे संदेले नहाल के लहाल हुए अंतराश्टी अस्तर पर देखें तो G20 के बारे आपके सुनेंके दिक समिट हुए हैं इस्टेसिया समिट हुई है उस सारी चीज़ों को समझें इस वाइब बहुत है पहले सबसे कहले जो चीज़ आती है कि अंतराश्टी समझ आया होता क्या नागेज जी बताया अगा अगा व्यापार के बारे में तो फिर हम अर्दविवस्ता पढ़ें अगर व्यापार के बारे में सबसे अच्छी तरीके सबसे अच्छे तरीके से क्या रोल्स रेगलेशन किस तरीके से हैं फंडी किस तरीके से होती है गौन वहाँ पर उसको लेकर प्रदिबंद कैसे लगते हैं वह सारी चीज़ें का समझ नहीं है फिर तो हम एकोनोमी पढ़ेंगा हम आयार क्यों पढ़ने हैं कि अधिकर आप आयार को आपको पढ़ाएंगे पूरी आयार की नोगी आपको चाहिए पूरी आयार की नोगी आपको चाहिए चलेंगी वह हम आयार के सिर्म नोगेंट मैंने पहले भी चाहिए अगर आप नोगी रहे नहीं रहे हैं इसमें सब्सक्राइब होता है और दूसरा होता है यहां पर हम इसको कहते हैं आप सामरिक संब्ध स्ट्रेटिक रिलेशन की बात करते हैं रणनीतिक संब्धों की चर् बिर्णॡ कि रिलेक्षिन हैं यह बनेंगे इसके हैं किन्हीं दो याँ दो से अधिक देशों के मत अ कि दो याद उसे अधिर्देशों के मद्धियत हम किसी भी तरीके के economical conditions create करते हैं या आपके strategic relation बनाते हैं उनको अगर हम पूरी तरीके study करते हैं तो उसको हम कहते हैं अंतरराश्री स्थम्द यह मूलभुत दो आयाम हैं लेकिन यह विस्तार करता है जो विस्तार करता है तो इसमें कई सारे एंगल और जोखें और कई सारे शब्द जोखें जिसमें शब्दों के अंतर में तगे हम बात करें एक्छर आता है ईक होता है घुर रुंद्री करते हैं तो का मूलभूत आधार भूせて और थात एक चीज़ ध्यान रखेगा यह आयार आपको समझने है तो उसके लिए आपकी भूगोल अच्छी होनी चाहिए और कितने लोगों ने अभी तक भूगों को पढ़ा है क्या किसी ने भूगों को कम्लिट लिया है आनलाइन में या इसके पहले कभी आपने स्टड़ी क यहां पर जो भी पढ़ेंगे वहां पर इस तरीके से यहां पर संबंद बन को में दिखाई दिते हैं इसके इत्रिक तक हम बात करते हैं कि इसके इसके में इसके इसका बहुत जश्यादा पर परपरस से आज़ में अब आयासा का कहीबिन स्टेडिक कि एकजाम में इसके बहुत जीचार लाइन का स्टेडिक के इसके पर करते हैं और previous year के questions paper को आप इसमें देखीते हैं तो यहाँ पर इसको पढ़ते समय आप बहुत ज़्यादा details है कहने का मतरब कि जो चार line का syllabus है वो वास्तों में 400 से ज़्यादा पेज़ी किताब से भी ज़्यादा चीज़ें इसमें पढ़नी पढ़ते यह इतना जादा विस्तार से इसको study करते है पुछली बार जो मैंने IR पढ़ाया था तो पांच महीने लगी थे और उन पांच महीने को पढ़ाने के बावजूर IR में ऐसे बहुत सारे topics थे जो कि वाँपे बच्चे कह रहे थे इस section को नहीं पढ़ाये थे तो ऐसा क्यों किया गया आयार की जो question आते हैं वो हमेशा होते हैं current basis अर्थात जो भी चीज पूछी जाएगी वो पूछी जाएगी कि पिछले एक से देड़ साल में अंतरास्टी अस्तफर कौन-कौन सी घटनाएं कौन-कौन से छेद्र जादा प्रमुप चर्चा का विशयर रहें आपको question सिर्फ वहीं से आए तो यहां पर जहां रखेजा हम जो भी चीज़ें study करेंगे स्टडी करने में एक चीज़ता हमें अधार रखना है कि हम आयार में वहीं पढ़ेंगे जो कि एक प्लियर का या प्लस प्रिक्समन्थ और अब इसमें कुछ भी हो सकता इसमें हो सकती है आपकी जो आपके पड़ोसी देशों से लेट से संबंधों को पढ़ सकते हैं इसमें यूएसे हैं चाइना में रश्या है और यह से कुछ देश्ट जो कि इंपोर्टेंस हो सकते हो इसके अध्रे कुछ नय दोस्ति कुछ नियू रिलेश्ट जो कि बहुत ज़ादा बंदे और बिगड़ते रहते हैं समय के अबसार नियू रिलेश्ट जो इसराइल के साथ पिछले कुछ दस्कों से तो अच्छे नहीं थे लेकिन पिछले कुछ सालों से बहुत बेटर हुए हैं जब से 2014 के पश्चा तो यहां पर इंपोर्टेंस हो जाता है कि हाल पिलहाल में कहां पर संबंद बहुतर बनते हुए में दिखाई देते हैं तो ऐसे नए संबंदों क को यहां पर इंपोर्टेंस देजा सकती है जिसके अत्री हमेशा यहां पर आते हैं कुछ संगठन संगठन जो कि अंतरास्टी परित्रश्ट को प्रफावित करने के लिए एक फोर्स के रूप में काम करते हैं और कई सारे देश इसका सहारा लिखक अपनी अंतरास्टी कोट अगर आप नाटो को देखें तो यह अगर हम देखें तो यह अगर हम देखें तो मूलता इसका मूल उत्रेश यहां पर आप ठीक है लेकित इसके सासा यह अंतरास्टी अस्तरपर्प्री प्रहौश योता को बढ़ाने को लेकर एक छेत्री संग्ठन के तौर पर इसे देखा जाता है जो कि यहां पर बहुत होनी विश्च के तो चापर कह सकते हम ठाख मिक्ता देने की होगा और ठाख की सीधा सीधा अगर हम कहें सीधे शब्दों में तो USA की जो एक ध्रूबी विश्च की पॉलिसी है उसको समाच करके यहां पर ब्रिक्ष नेशन को स्थापिक करना क्योंकि वैश्च कर्थ व्यवस्था के केंदर बिल्द के रूप में इसमें चाइना भी है इस संगठन का सदस्य और भारत है जो अंतराश्ची संबंधों को प्रभावित करने में 250 सबसे ज़्यादा प्रभावशी देश हों लेकिन इन संगठनों की प्रभावशी प्रभ करें ऐसक्राइब काम सब्सक्राइब में करते हैं और उब यूब है दोनों के नुक्ता तuéकश और भारत इफक्या है लोकह कि अंतराश्ची संबंधों सर्फ तरीके को देखते है जो कि देष अपनाते हैं या करण अ इसकी क्या आई है फॉलिसी लेकर आए है चाहें यह फॉलिसी दोनों पॉलिसी से अंतर कैसे रखता तो यह नए जो टेच्टे लॉजय भी ड्रवक होते हैं हम यह समझे पहले रही कि भारत इवक्त उसके पर्वसी देशों के साथ संबंध कैसे है इसकी चर्चा करनी इसके बारे ने पढ़ना है आपको दूसरी लाइन स्लेवस का कहता है कि विश्व की जो महाशक्तियां है उनके साथ भारत के संबंध कैसे है एक लाइन और आते हैं और वो कहता है कि अंतरासी और छेत्री अस्तर पर जो संवधर हैं उनकी प्रभावाशिता और भारस्ता पर पढ़ने वाले हैं कि प्रभावों की बूंट्या का अवलोकन कीजिए और चौथी लाइन कहता है कि अवारे में चर्चा करनी है वो है आपके प्रभावावी प्रभावावी काफी जादा च्विपयोग किया तो ये प्रभावावी का मतलब क्या होता है प्रभावी का मतलब आप जिस मूल स्थान पर रहने वाले हैं किसी भी काराव से रोजगार के पढ़़ाई के तुरिस्ट कोंड से के प्रभावी के ने, और बापा ने, आपको और जोगार के दोबुसरे छित्धान के का और शित्धान के प्रभावाव से, आपको अपना महरास्थ में बिहार का कोई व्यक्ती ग्या तो वो क्या हिवा हो नो यह प्रवास्थ चुछ प्रवासी हो यको कीश के अंदर राशी असने न उट कोchu प्रवासी और्वासि अमेरिका से भारत में रहने आया तो प्रवासी अमेरिकी, इसी तरह किसी भी देश के साथ जाएंगे, तो हमसे क्या जोड़े रहेगा, उस देश का नाम जोड़े, क्योंकि उस देश के आप क्या है, नागरिक सकताएंगे, अब इन्हे को, इन चार लाइन को हम पढ़ेंगे, अगले कुछ महीनों के दोरान in detail शुरुवाद हम कहां से करेंगे सुरुवाद इमने से किसी भी topic से नहीं की जए अगर इमने से किसी की नहीं की जाएगी तो करेंगी क्या कि श्लेवस तो यही है ना तो क्या गर सकते हैं पहली क्लास के स्टीज को लोकर होनी चाहिए अगर स्लेवस हमें स्कार्ट ना करें तो क्या डारेक्ट स्लेवस के पहले शब्द से आप पढ़ने में सक्षांप हो सकते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए एक आधार भुद समझ को विक्सित करना जरूरी है विदेश नीत के मूलबुद आयाम क्या है विदेश नीत के अंतरगत आने वाले प्रमुख जो कह सकते हैं कूट नीतिक रनीतिक जो आपको शब्डावलिया ये पेज दिये गए है रहा ये आपको ऐसे 103 वर्ड आपको मैंने दिये और ये ना काफी है अधात की पूरे नहीं है ये 103 सब्ड है जिसमें देखें कुछ शब्डों को हम पढ़ते हैं देखें आपके साथ इसमें पहले ही पेज में लिखा हुआ है और जो लाइव अफलाइन में है उनको भी एक पीडियाप शेर कर दी गई है वो पीडियाप डाउनलोड कर लीजे उस पीडियाप का पहला पेज उपन कर सकते हैं और वहां पर देखें कुछ शब्ड दियो है इसमें से एक के साथ है कि हमां हिंदी का मेडियम तो जूरूर ले लिए लेते हैं लेकिन हमारी हिंदी अच्छी माइन किस प्रकाद के शब्दों केलेकर बहुत जाधा अफ्लिष्ट सब्दों को लेकर एक आंग वो nap on ने हमारे हिंदी समझ योग है लेकिन यह दि हम कहों बहुत जादा ख्रिश्ट सब्दों का प्रियोग कर दें तो हम फंज जाए उसका में हमें क्या लगता है इंग्लिज का वर्ड मिल जाए तो हमारे लिए इजी उलग और सही में बात करें जादा अच्के समझ में आजा है मूल जो आधार होगा है हिंदी होगी जो आपको लिखाया जाएगा जो आपका content होगा वो भी हिंदी होगा लेकिन जो आप हम explains कर रहे होंगे चीजहों कर रहे होंगे तो वहाँ पर मेरे पढ़ाने के तरीके में हिंदी और इंग्लिस दोनों चलती रहे है ठीक है वाकिः अगर चहीं दिक्कत आएगी तो इसके लिए यहां पर इस तरह के चीज़ें मिलती रहेंगी, आपको content लिखाया जाता रहेगा और आपको content दिया भी जाता रहेगा इसके लिएकर हम डीटेल से discuss करते रहें, अब देखिए इसमें विदेश शग्द का मतलब लिखा है, है ना, जो चलिए आप विदेश का मतलब क्या लिखा हुआ है? abroad लिखा हुआ, इसको समझाया गया इसमें, विदेश में लगभग कितने कुछ बताए लिए कि विदेश का मतलब क्या हुआ है, विदेश का मतलब की तहां पर आप रहते हैं, और वी का मतलब वह से बाहर जाने की इस्तित्या, अर्ठात ऐसा आप जब अपने देश याप आपको पड़ोसी भी क्या है, पाकिस्तान आपके लिए क्या है, विदेश है, आप अगर अमेत का भी क्या है, तो भी कहा है, हमें एक शब्द का यूज करते हैं, आप विदेश से बाहर गए हैं तो विदेश क्या है, विदेश में कोई भी देश हो सकता है, आप पड़ेश अब इसके अंतरकेट ऐसे बहुत सारी चीजें आएंगी जिनके बारे में आपको पढ़ा है समझना है और चीजों को बाकी जब मैं पढ़ाऊंगा तो वहां पर डिस्कस करेंगे कुछ simple simple पहले वर्ड लेते हैं एक आता इसमें देखे 69 नमर पर दिया हुआ है परस पर हित दिया हुआ है परस पर हित दिया हुआ है मिल गया तब तो ठीक है पीछे से कौन बेटे हुआ है हाँ जी 69 नमर पर जो परस पर हित लिखा हुआ हुआ है उसका क्या मतलब हुआ है क्या बताए गया इसने mutual interest का मतलब कैसे क्या बताए गया किस तरीके में चीज़ें क्या है कि दोनों पक्षों को व्यापक रंडीतिक भागी दारी की भावी योजना का रचनात्मक लाब उठाने और परस पर हित के विमिन चेत्रों में सायोग पढ़ाने का अवस्तर अर्थाक के अलग अलग छेत्रों में हम कैसे दूसरे के साथ मिल पर के भी एक दूसरे के लाब के उदेश से कार्या करेंगी mutual interest का मतलब हुआ जहां दोनों को लाब हो अर्थाक के मालीजे यदि मैंने मुझे company कोलनी है Company कोलनी के लिए कि मेरे पास vision वे मेरे पास क्या है income नहीं, पैसा नहीं प्यूसरें से invest कर सकुए तो मुझे क्या चाहिए एक partnering चाहिए पार्टनर कैसा चाहिए जिसके पास पैसा हो कूई के vision मेरे पास है वैसे वाला आजमीं चाहिए vision मेरे पास है मैं किसके पास जाँगा जो मुझे investment के रूप में money दे सके अज़ जो मैं उसके पास जाँगा तो वो क्या कहेगा मैं आपको पैसा देंगो तो मेरा क्या फाइदा है यही होगा ना कि मेरा क्या फाइदा है तो आप उसे क्या दे सकते हैं partnership पाटनर्शिप देंगे, कहेंगे कि चलिए आप मैं आपको पाटनर्शिप दूदगा, जितना आप मुझे पैसा दीजिए, मैं इसको इनवेस्ट करूंगा, इनवेस्ट करने में वह जो प्रॉफिट होगा 50% में, आपको 50% मेरा, मेनत आपकी पैसा आपका profit दोनों का तो क्या इस तरीके में वो मान जाएगा किसमें दोनों लोग को लाग है क्या किसी को इसमें नुक्सान है नहीं है क्योंकि उस बंदे को कुछ नहीं करना है क्या करना है पैसा देख और पैसा ली कम देना है जब सामिए वाले को आपको लगशा करेगा आज पर की मार्केट में क्या होता है investment ही होता है Relaience में अभी Reliance Yo में अपने एक लाग करोन से जाधा का investment हासिल किया और Wish की अलग-लग बड़ी बड़ी company हो से हासिल Google से Facebook से Ultra Tech से और बहुत सारी अमट्के को होँपे country हैं जो की Scotlandian है, Britain की है, USAP है, Chinese हैं, बहुत सारी company हो ने क्या किया, निवेश किया और ऐसा निवेश नहीं किया है कि 500,000 यह 100,000 करोनों का निवेश किया है इसके बदले उन्हें क्या मिला? पर्संटेज, किसी को 7%, किसी को 8%, किसी को 2%, किसी को 1% उन्होंने investment क्यों किया? उन्हों को क्या दिखता है? कि Reliance CEO ने पुछले 4-5 साल में जो हमसिल किया है, in future यह और भी बड़े अस्तेब पर लाब कमा सकता है और किस लिए कर रहे है, future के, क्योंकि future में क्या होने वाला है? भारत में 5G आने वाला है, आने वाला है? 5G के लिए क्लिए क्या चाहिए? पैसा चाहिए, investment चाहिए और विजन किस के पास है? Reliance Plus अल्रेड़ी है, Reliance छित्र में काम अल्रेड़ी कर रही है तो Google को, Facebook को तार और खंबे लगाने की ज़रूवत नहीं है वो किसको करना है? Reliance को करना है और इनको क्या करना था? इनको सिर्फ पैसा डाला Reliance Plus पैसी की कमी तो उसने पैसा लिया, investment क्या? जो profit होगा जितने percentage आपको हायर किया है, वो क्या करेगा? आपको profit में बाट देगा यह क्या होई? Mutual interest को होगा दोनों के परसपर हापस में ही दित हैं और अंतराश्टी संबंधों को जो हम पढ़ते हैं तो बस किसी चीज़ का फ्याल लगते हैं कि जब भी किनी भी दो देशों, दो कमपनियों, दो संगठनों के भी किसी भी प्रबार का कोई भी रिलेशन बनेगा तो उसमें दोनों ही देशों की mutual understanding वहाँ पर होंगे अथा दोनों का कोई न कोई लाब होता है अभी एक मुद्दा इसको और समझाने के लिए अभी हाली में RCEP का एक समझाता हुआ, भारत उस्से बाहर है पढ़ा इसके बारे नहीं पढ़ा लांस, आ तरह के लिए नहीं पढ़ा और अर्षी के पार नहीं पढ़ा आप इंके पीछ एक समझवता हमाना था जिसको कहते हैं फ्री ट्रेट एग्रिमेंट जिसमें किसी भी प्रकार का बिना शुक्ति आप एक दूसरे के देशों में किसी भी वस्तमों सेवाओं का आया धर्याद कर सकते हैं और यह ग्रेंट में भारत बाहर तो भारत बाहर क्यों कुछा है किस कारण से साचाहा नहीं हुए होंगे भारत के हित प्रभावित और हाल अगर हम देखें फॉलसी समझ हए आईयार में फॉलसी समझ है बहुत जरूरी हैं आपको सभी घटना क्रम एक क्रम में लगा कर देखने पड़ते हैं भारत चाइना के समंध अच्छे नहीं है चाइना पर भारत ने हाल फिलहाल में कई सारे प्रत्वंद लगा उनके कई सारे एप्स को बेहन कर दिया कई सारी चीजों पर कोटा लगा दिया अर्था की चाइना से हम सिर्फ इतनी मात्रा में ही विवस्तों खरी देंगे उससे जादा नहीं खरी दें तो भारत ने चाइना को रोकने के लिए कई सारी फॉलिसीस के मादें से दिरपक्षी इस तर पर तो रोक दिया लेकिन जब RCEP में भारत सामिल होता तो वहाँ पर क्या था चाइना अपनी वस्वों को इन 10-15 देशों में किसी को भी सेलांग करता वो उनसे सस्तेदाम पर खरीकते और फिर वही सारी चीजे भारत को बेच देते तो होता क्या थर्ड पार्टी ट्रेड अर्थाद भारत चाइना साजे सामने से ट्रेड न करके थर्ड पार्टी की दुरूब भारत में चाइनीज सामान आता और भारत कुछ नहीं कर सकता था बैन भी नहीं कर सकता था क्यों कि वो आपको कोई हांग कॉंग आपको बेच रहा है या कि चापान आपको बेच रहा है एसी इस्थितियों में भारत क्या हुआ परस्पर इंट्रेस्ट एक दूसरे के साथ ना मिलने के कारण वो बाव तो मेरे समझाने का मतलब यह है कि इन शब्दों को समझने के लिए बहुत जलूरी एक आप इनको अच्छे सिल समझें इन शब्दों को मैं समझा जूँगा लेकिन आप इनको एक बार पढ़के आई इसमें कुछ पॉलिसी एक पॉलिसी आई है पेज नमबर 1 पे थर्ड नमबर पॉरोन मुकीनी जिसको इंग्लिस में क्या करते हैं एक इस्ट पॉलिसी एक पॉलिसी से पहले आई थी उसको उन्होंने बोला था लुक इस्ट पॉलिसी बाद में इसको चेंज करके कर दिया एक इस्ट पॉलिसी इतना बड़ी बड़ा परिबर्दान कितनी बड़ी सिफ यह पॉलिसी का एंगरी बार पढ़ेंगे इसके अंतरा क्या क्या चीज़ है बहुत बढ़ा है लेकिन उनके कुछ शब्द आते हैं जैसे आपको समझाने के दौरान हम बात करते हैं मध्यस्त साथ नमबर पर लिखा है आर्बिट्रेटर ठीक है , और बिट्रेटर यानि की मध्यसwd मध्यस के क्या मतलत होता है बिडिटेफ और बिट्रेटर बताइए मध्यस को यो एक इक्जाम्पूल देकर आप करता जय Size मैंने अभी आपको इक्जाम्पल देकर समझा हैं अगर मद्धिस का मतलब सुनुझे थे एक इग्जाम्पल से बताना है, परिवासा सुनुझे एक इग्जाम्पल दीजियो और उसने समझाईए कि कौन मद्धिस पूस तो है जैसे समय कोई सामजी समझ होता हूँ, जैसे कि अमेरिका इरान का विवाद चल ले है अमेरिका ने किया कि इरान पर फृतिमन्त लगा दिये, दो लोग लड़ाई करें, दो लोग पर इसकी प्रकार का समझ होता नहीं इसमें कोई तीसरा पक्ष आजाए, तीसरा पक्ष ऐसा होना चाहिए, जो कि दोनों के ट्रस्ट कैसे जीत सकता हो, या कि जिसका दोनों जिसके पर फ्रस्ट करते हैं भारत का इसमें एक अच्छी भूंक्या निभा सकता है, क्योंकि भारत इरां के समझ पहले ते अच्छे हैं, और भारत अमेरिक के समझ खाल पिलाहल बहुत अच्छे हो गए ऐसी सिती में, भारत के भी अपने आर्थिक लाव हैं इरां के साथ, क्या लाव है, पेट्रोलियन क्रूड ओयल भारत इरान के साथ जो व्यापार करता है विश्च में अन्य किसी भी देश के साथ यह क्रूड ऑल अगर को आयाद करता है तो सबसे सस्ता अगर कोई देश उसे देता है वो कौन है इरान दूसरा फाइदा क्या है भारत किसी यहने देश के साथ जो फ्रूड ओयल आयाद करता है उसको डॉलर पे करना पड़ता है जो कि फ्लक्ष्वेट होता रहता है मार्केट के हिसाब से कई बार भारत को बहुत जादा नुक्सान भी उताना पड़ता है क्योंकि डॉलर तो नुकाले रुपया का हो जाता है कंजोर हो जाता है और ऐसे उसे जादा पेमेट करनी पड़ती है लेकिन इरां के साथ भारत का फाइदा क्योंकि भारत उनके साथ डॉलर में पे ना करके रुपए में करता है जिसके कारण डॉलर के कुछ भी चल लाओ, कितना भी फ्लक्षेट हो रहा हूँ, उससे भात को किसी प्राइट से कोई नुक्सान नहीं होता है, कुई उसका तो समझवता होता है रुपए क्या पाता है अब ऐसे देश के साथ इसे आप व्यापार ना करने पाएं, वो भी किसी तीसरे देश की लड़ाई होने के कारण, तो नुक्सान किसका भारत का है, तो ऐसी इस्तिति में आप क्या कर सकते हैं, कि दोनों के पर जो विवाद की इस्तितियां उसको किसी तरह सुल्टा दिया जा उनके पुछंए संधुधवता का आप जयदा, और इस संधुधवती के लिए जो बातचीत का आप प्रांब आप चीजसे तैयार करते हैं, तो वो आपको कहलाता है कि आप क्या हुए, एक मध्धक के रूप में काम करते हैं, कि इन से भी बात की, एरान से भी बात बात की, अमेरिका से विवाद, अमेरिका की बात को इरान तर पहुंचाया और इरान की बात को अमेरिका तर पहुंचाया, और फिर दोनों की बातों को लेकर एक वहाँ पर क्या किया, कुछ शब्दों के जाल को गुंके एक वहाँ पर समझवता एक डिकलिरेशन बनानी, और फिर दोन करते हैं कि हम मर्ध्श्त बनने को क्या है पार बारत क्सी को मध्यस्त बनाने को तैयार है क्यों आप कभी भी किसी भी मुद्दे को वर्ष्टिक अस्तर पर तम मत लेकर आईए जहां पर कोई की छेत्र आपका कुट्वा होता है अगर कश्मीर वो आपने कहा कि इसमें हम मद्देस्त बनाएंगे इसका मतलब कि क्या हुआ आप अपने छेत्र को किसी और छेत्र का मानने को तयार हो रहे हैं और यहीं पर सबसे बड़ी कूट्वनीतिक विफलता और विदेश्मीत की सबसे बड़ी कल्पित है तो कूट्वनीत और विदेश्मीति ये होती हैं आपकी साफ़ पर दाओं पर लगाता होती है एक गलत फैसले के कारण आपकी पूरी की पूरी आईयार जे होती है विदेश मी निती है उस पर क्या लग जाता है एक क्वेश्चन मांत रचाएं ये सारी चीज़ें बहुत जरूरी हैं ये सारे पहलो बहुत जरूरी हैं इसमें बहुत सारी किस्ते और कहानिया हैं और हर एक किस्ते कहानिय के हर एक कई तरीके के मतलब हर कोई इसे अलग तरीके से प्राइलिस करता है हम एक चीज़ ध्यान रखना है कि आयार का केंद बिंदू भारत होगा हम कुछ भी पढ़ने जा रहे हैं किसके परिप्रेक्ष से पढ़ेंगे भारत किसके लाव के तृष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् और कुछ भी परड़ना है कहीं भी उंकल है उसके लाइसło हमें भारत की दरूर आंड़न दिया हुए मैं अगर कि क्या अमेरिक वी और शार क्या अमेरिका के ने सल्हें जोकि वी पॉलक्ल है है अर्थात राजनीति की परिवरतन क्या भारत ये को या भारती देश को या भारती विदेश नित को क्या किसी तरीके से प्रभवित करने की छमता रखता है क्या किसी दूसरे देश में होने वाले चुनाओ आपकी विदेश निति या आपके साथ देशों की जो संबन्ध हित्याज है वो सीधे प्रभवित होती है होती है और वहुत साधा होती है कई रा पूरा पल्र जाती है पर जैसे की उग्शम्पल के तौर पर हम सहilly में नेपल को लेना स्रि- compressed को लेना कि और बंगला देओ बांगलेज्श का एक्जाम्फल में दो लोग वहां पर आते हैं एका आति हैं शेक खंञार बहुए चाहिए हैं तो लिकिन जैसे शनता है वहां पर भार्ट के समंद्ध खराप हुए लेकिन जैसे इससेट नेपाल रहे हैं नेपाल में एक माववादी समठन है, एक आपको नेपाली कॉंफ्रेस है, कुछ और सारी वहां पे मदेशी पार्टियां है, वहां पर भी जैसे मदेशी पार्टियां है, मदेशी कौन है, मदेशी कौन है वहां पर, मदेशी भारती मून के लोग, जो की नेपाल की तरहाई स् जो हमकामन्द होगे वो अच्छे आक पराओ को जब भी चुना होता है तब भी वहाँ पर परिवर्ट नहीं नेपाल में चुना होने नेपाली कांदेश की जो सरकार है उन्होंने क्या किया नेपाल के मांचित्र को लेकर भारत के साथ विवाद सुरू किया एक मुद्दा आत होता है दो शव्तमे पर पढ़ते है एक होता है होता है ऊवे इससे सुनके रखते हैं अब शव्तव करते हैं और एग सब भी उज़ करते हैं राज दोनों में डिफ्रेंस कहता है अब इसको यह है तरह राज़ी है यह उन होगा राज़ी हम इसको इस्टेट विद्विन है स्टेट इस्टेट दो तरीपे बिख कर जाता है एक हम इसको स्मॉल कहें देते हैं यह दोनों का अंदर बलग हो अगर इंगलिस में स्टेट को पढ़ते हैं तो एक स्टेट का मतब होता है जहांपर हम बात करते हैं हारा और एक स्टेट का मतब होता है हमपर यूदा है पंचाप English में अगर इके दोसلف को रहे हैं यह इसे स्टेट मिला है अर्था वो भी देश को वहां पर बात कर रहा है लेकर अगर इस स्टेट के साथ को इस सबस्गों के मतल您 चाका अलग अर्व stitching और मेरा से सियह का यहाँ यहाँ पर स्टेट को है मुओ है दिखाथ यहां पर राजी और राजजिय दो सब्स हैं। दोनों एक फी चीज के बारे हम लोते हैं। राज ata मतलब भारत के बारे हम आप आ कि एर आमेरिकर के बारे हम वास लोग दोगे। राज की बार्द भी अंग्रेजी के जो शब्ध उसी करते हैं वो यही उसीมาते हैं बहाँ पर using कहाए धी यूसे स्टेट इलेक्शन स्टेट का जो अमेरिका का देश है उसका चुनाओ हमें एकी चुनाओं विसे स्टेट कनेक्शन एलेक्शन यह अब आयार में जो सब्ध हमें यूज करते हैं हम उसमें राष्ट और राज इन में से एकी उसकते हैं राष्ट कि इन राष्ट का क्या हुझा को कि कहीं कुछ पढ़ा है राज पार में इंदर थे थे अगरा हम करते हैं दो स्टेट कैसे किसा अब हाँ इस फींच्ट कि निश्य वहा गए ठीक है एक निश्य निश्य ज्मीक्तरक्रादों सरकार और चोथा चार तत्य होते हैं संप्रवोगा तो ठीक है हमने कहा कि कि इस राजी का मत्रव हो जा कि एक निश्चित भूख भाग होगा जनसंख्या होगी उसको संचारित करने के एक सरकार होगी अगर ऐसा है वो क्या है तो अगर इचारों इससे कुछ नहीं है तो एक्सांपल की रूप में तिर्पर क्या है कि यह तिर्पर को आप इस स्टेट सेंट कर दो कि इस आदा नहीं चलिए भाग है सरकार में की है नहीं है यह देखिए सरकार में की है अभी अभी जस्ट आइधिंक तीन चार दिन पहले की बात है उनके जो स्टेट प्रमुक हैं वो अमेरिका के राजपती से हमने गए थे यह न्यूज आई थी बड़े बड़े आठकल में थी पिछले 60-70 वर्षों में ऐसा पहली बार हुआ है आप लोग पर अपर अपर आपको सुनोंगा सब करेंगे जितना जादा न्यूज की क्लिफ दिबर देख चर रखो तो मतलब आपका समध्य में और यही नॉलेज आपकी काम आती है आंस्तरास्टी समध्य में खेल खेलने को लेकर वोटेशन करने को लेकर डाटा के रूप म और चांदारी का और किस से अपर अगर इससे आप परचेत है मतलब आयार आपकी बहुत अखेल अब अन्विक हैं मतलब आपको लेकर जाओंगे दोस्तों के मामित तो यहां पर क्या नहीं है संप्रभू नहीं है, किस के अंडर में आते हैं, चीन के अंडर में आते हैं, जितने भी निर्णने लेने होते हैं, कौन लेता है, शायना लेती है, तिबबत सरकार नहीं लेती है, तिबबत की अपनी सब कुछ है, इनिकी सरकार कौन भी कहा होती है, तिबबत के बाहर होती है, कहा होती है K अपको देखने को मैं यहां पर होते हैं ली पूरिवास नहीं है कि यह आप जिसके पास होंगी पुछ देखो सिरोचे इसका तुम तो समझद के रास्ट का है रास्ट की परिमाशा क्या देखा आप मैं बहुत चोटी चीज़े बात करता हूं और यह समझाने के लिए से कर रहा हूं क्योंकि हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं आधार बुस प्लास्टो लिक्सित करें आप जो नहीं जानते हैं सबसे पहले वह तो समझ लें उसके बात तो जब इस आपका क्लियर हो लेकिन पता लगा बेस ही कवर नहीं है तो फिर आप गिरने हो जाएँ अच्छा रास्ट जैसे सब्दों का प्रियोग आप किन परिस्तिक्यों में सब्सक्राइब एक शब्द चलिए इसके साथ में जो हो जाता है एक और सब्सक्राइब रास्ट भावना देश भक्ति ये क्या है रास्ट जैसे सब्दों का प्रियोग हम सिथ किस तंदम से करते हैं भामनाओं और अपनी मनों पैद्यानित रिष्टोंड से वहां पर जब आप सांस्क्रिक्तिक मूल्यों से एक स्वरूब धारन करने की कोशिश करते हों किसी को प्रेवित करना चाहते हैं तो वहां पर हम क्या रास्ट भक्ति भजवानी की कोशिश करते हैं तो यहां पर राष्ट को मतलब के वहा राष्ट जो Σब्द है यह ऊफिश्वल तौर पर हम योज़ नहीं करते हैं किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकर के डाकूमेंट से इस और यह उसको हूइज करते हैं राश्ट्री अंदोलन इतिहास में पढ़ते हैं। वो राश्ट्री अंदोलन था क्या? लोगों को जोड़ने का एक तरीका, सबको साथ मेलाने का एक तरीका था कि नहीं था? पढ़ते होगी तिहास में तो आंदोलन क्या थे? जो यत्र कत्र किसी कारण से आपस में जो खीसतान थी लोगों की, जो अमीरी गरीवी को लेकर थी, या जाती को लेकर थी, या महिला पूरुष को लेकर थी, वो क्या थी? रास्त के नाव पर एक भावना के नाव पर सब को क्या था? एक साथ लाने की कोशिश की गई, वो जो घ्रांतियां थी, उनको दूर करने की क्या की गई? कोशिश की थी, कुछ ने था, कि पर अत्मागानी जिसमें सबसे बड़े कह सकते हैं, कि रास्त पे एक्ता को लेकर जो सबसे बड़े आंदोलन किये गए उनके द्वारा किये गए तो यहां पर हमें कुल मिलातर एक चीज़ ध्यान रखनी है कि हमें अपने स्टार्टिंग में भारत को लेकर चलना है इंदी तक भारत को लेकर चलना है बीच विसमें अनुवने कर्फों को इसमें दोलते चलना हैं और कर्ण कर्फ में पूशिझू धियान करना है जिस बात की बात करते हैं अब ड्शिशंट करता है या एकड़ग्त करता है तो अग्याइर में एक संब्सक्र जो पहते हैं और उसको कहते हैं राष्ट राज्टी पी इसम jeito अठाट यहां पर भावनाएंगी हैं यहां पर तक्तिवी हैं यहां पर हम इनकों को तमाहिद करते हैं और एक नया शक्त जनरेट करते हैं उसको कहते हैं रास्ति राज्जी कारण क्या है क्योंकि जो भी समझ होते होते हैं वो राश्टी भावना से खोथ-खोथ होकर होते हैं कि भारत कर लाव होना चाहिए भारती नागरिकों वो हम एक रूप से आकर नेने करते हैं भारत का कोई भी प्रतनिती जाएगा कोई भी समझोता करके आएगा वो किसके नाम कि आपकी प्रस्तावना क्या करती है हम भारत के लोग अधात जो भी हो रहा है सब के द्वारा सीक्रित किया गया है और इस तंदर से वहां कि अधाना के साथ साथ एक टेक्निकालिकी उसमें सब्सक्रित होती है क्या है इसके लिए आपको पढ़ना चाहें यह तो कुछ मेटरिल आपको देता है लेकिन इसके लिए एक अधेंटिक बूक आपको ले कौन से मिश्रा जीक की बूक लेकर और यह बूक आपको राजेश मिश्रा जीक्रिक ले लेकिने सब के सब्सक्रित हो इसको यह नहीं कहेगा कि मेरे पास सच दूसी चीज इसका पस्ट चैप्टर है सब लोग पढ़के है और दूसी चीज इसको वहां पर यह तो रट्टा बनाद चाहिए अब एक सो तीन सब्सक्रित जो नहीं समझ में आए उसको समझाने के लिए हम बहुत इजी सब्सक्रित हैं बहुत जादों कुछ है नहीं समझने को लेकर आज़ा को निजिएगा आखो नंबर तो सीरे उल्टे रहे उल्टे अगए और रिंट इटे हो गए हैं जलिए सीज आ ले लेजेगा अगर आप जी का अगर मैने चुछ आजने कोई बात नहीं दूपर आपको सब सीरा मिल जाए लेकर पर यहां पर आपकर सीजर हैं कुछ दूसे चीज़ी दूब आपको यहां सब्सक्राइब है, यह सब के पास होने चेलिए, इसके लाँ आपको इसके लिए हैं, इसको आपको पड़के आना है, तो आज की ताइम में आप सब को वैसे भी पता हैं, यहां पर Monday to Friday में लिए, ताइम क्या रहा हैं, आज फोड़ा ले होगी है, और अंधर का इसके लिए हो जाएगी, ठीक है, तीन का मत्र पीम होगा, और साड़े, शार अंदर साड़े, शार शार रही हो जाएगी, तो हम ज्यादा एक्स्रेंट नहीं करते हैं, हम आपको चाइम पर आएंगे, पढ़ेंगे, कुछ वोमग दिया जा याएगा अपनो आए जिया अधिये हो जाते हो जिए जो को मेरे साफे करना पूराण technology है, तो हम यहाँ पढ़ेंगे. तो को आपको सब्सक्तों सब्सक्राइब, कुछ चीजह मैं भी इनको निखाएंगे के, कुछ जाएगे, मही करते हैं लेकिन वहां पे कुछ आती हैं जब आपको थीसिस लिखने को दी जाती है कि आपको जमा करने होते हैं तो यहां पे आपको कुछ नहुंद दाता हैं तो यहां को पड़ा सब्सक्राइब करें को अगया सकते हैं तो यहां को क्या होगा जो टॉपिक हम जिस दिन पढ़ेंगे वो शी से रिलेटर आपको दिया जाएगा क्या एक पुश्च्ट्या आपको भड़ लाना है इस टॉपिक को पढ़ी लीजिएगा स्टडी कर लीजिएगा और बकायटा यहां सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब कर लिए नेक्स्टे आप आओ लिए हम इस कुश्ट्यन के एंसर कॉवर्मेंट डिसक्स करें और आपकी कॉपिल भी किसने कैसा लिखाए यह तरीका इतनी शुरुआत से क्यों जब कि आपकी समझ बिल्कुल नहीं है आया जाती तो जरूरी क्या है अगर हम कहें कि किसी भी बरचे को अंग्रेजी की जो क्लासें वा अपनशी की पढ़ाई जाती थी तहां आगे यह सपसे जादा इंप्पोर्टन विखाओ उसी तरीके से यहाँ पर में इसमें हम इसätte में प्रीम करेंगे क्जि प्री से जादा क्या होगा है इसाल मेस मैं उणकि और मेंस क्या है विए रिटेल में आप जितना जल्दी काम करना सुरू करोगे emphasize जबना समय मिलेगा जो मेंस के समय तक आपको तैयार हने के लिए क्योंकि प्रीक एग्जाम क्वालिफाइड करने के बाद मुस्तर से आपको बहुत से तीन महिने मिलते हैं कितना दो से तीन महिने में और इतने समय में अगर आप सूछते हैं कि मैं कम सकम ऐसा 14 15 सब्जेक्ट के एक बहुत अची एक मौडल एंसर राइटिंग करना सी जमगा तो बूल जाएं कि बूल जाएं कि बूल जाएं कि आएसा 2-3 महिने में 14-15 सब्जेक्ट के में से सर्ट राइटिंग करना वह भी एक मौडल एक मानक उत्तर लेकर आपसे होने में वर्सों बच्चा इस लिए जब तक हम आयार पढ़ेंगे तब तक अगर हम चैंटेंगे सब्सक्राइब तक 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 एक भी पुश्चन मानक लेकर चलते हैं किसे प्रक्टिस के अंसर कर चूंगे पचास से कम से कम सब्सक्राइब और इतनी एंसर राइटिंग के बाद आपके कुछ चीज़ें अच्छी हो रहे हैं पहला एक पढ़ने का तरीका आपका वक्सित हो और अंसर राइटिंग करने के लिए तीसरा अंसर राइटिंग करने में घल्तियां कहां होती है किसी स्कूंग से उसका और चौथा सब्जिक्ट वाइस कहां पर डिफ्रेंसे आ जाते हैं आयार में answer writing करते समय हमें किन बातों का ध्याम रफना है जो कि economy या अन्य किसी subject की answer writing में नहीं होता है इससे क्या होगा, technicality आपको समझ में आएगी एक बिशय की साथ, answer writing के technicality भी आपको समझ में आएगी आपकी knowledge अच्छी हो जाएगी और सबसे जरूरी चीज़, confidence confidence अभी आता है जब आपको पास मालुमात होगी जानकारी हम बहुत लेट अगर practice करना शुरू करें तो आपके साथ वाले क्या होंगे अगर आपसे आगहीं करें यहाँ पर क्या है competition बहुत हाई है और शरूरात यही करनी है कि हम पहले अस्तर पर पहले चरण से ही हम अपने competition कर लेवल को इस लेवल से start करें जहां पर लोग साथ सोचने से जिए कंशना है क्योंकि कई बार एक practice होता है लोग कहते हैं कि answer writing जब करनी चाहिए जब आपका समझ अच्छी हो समझ जाते हैं आपकी समझ कपता अच्छी हो आपकी प्लास में आपको पता चलना आपकी समझ कैसी आई आपको लेकर कैसी है कितने नंबर देना चाहिए जीरो से लेकर दस मे कितनी है जीरो है अब इस जीरो में आप दस्तक नहीं आ सकते हैं बूल यह अगर आप समुत्रे में दस पर पार करनोंगा तो नहीं होता है आपको कितना आना है क्योंकि अगर यहां तक आपने आपको लेकर आए और छे नंबर आप इसमें लेने सुरू कर दिये तो ऐसे बी कितने आपकर सोर्ष के सकरी में टार्फिकमों से क्था ने सब्सक्राइबES रहिए डतों आते हैं तो आपको क्कुमा तरह को नहीं थो यह स्कोर सबस्टीन जी जाता है और लोग qualify रहता है इसा नहीं qualify पना आपका आर्फू पाउल मैं 18 या 19 डी student team जो qualify नहीं दिया था रैंक्त ती आइसिंग 3 ती उनकी सेकंट विपल ने जो स्कोर दाउन का था 89 इतना तम 89 gs में लेकिन वो और इंडिया टॉक्ट व राइंडिंग ली मोई थर्ड है इसका मतलब यह नहीं कि आप किसी सब्जेक्ट में खराम स्कोर करते हैं लेकिन हां आप जितना अथ्पर स्कोर करते हैं इतना अथ्पर लेंटी पोसिट करिए और वो इसको कितना होना च कि अगर आपको लगे गए आयार आपके अच्छी होने देगे आयार एक बहुत सारी अच्छी अच्छी कहानियों से बस्कून होता है जो पिछली बार मैंने आयार पढ़ाया था जो दीज बत्ते रहे हैं तो अनको आयार बहुत मज़ा है उससे पहले मैंने कुछ अगर अगर आपको सुनी है क्लास हो रही थी तो मैंने कहा कि चलिए कुछ बनाते हैं तो मैंने कहा है क्पूर्ट्री बनाते हैं इसको नाम दिया अंतरास्ट्री संबंधिती क्या है अब इसमें देखे इन शब्दों को पहले हम पहले इस गुर्ट्री को पढ़ते हैं पिर इस सब्दों का मतलब क्या इस गुर्ट्री का मैं समझाऊंगो यहां खूंटमीतिक दाउं पेट से सधी विदेश निकी यहां दोस्ती नई और दुश्मनी पुरानी अपनों से फजीहत गैरों से निति शावाशी है लोगों को लगता सब राजनीतिक घमाशानी यहां छेत्री अंतरास्ट्री संगठनों का मेला है जिसमें कोई आर्थे को अपसे विदेशों में है अपने खुद से जोड़ने की मेहनत मशक्तल हारी है एक तरफ भगोलिक रणीति है तो दूसरी परफ साम्रिक संबंदों की साग्रिय कहानी इसमें युद्ध का दंश है तो नए संगर्सों का डर्भी है कुछ ऐसी अंतरास्ट्री संबंदों की कह इसमें सब तो इसमें दोस्ति नहीं है कयाते दोस्ति नहीं कैले करतीम के मतले में इसरा की साथ नय संबंदों और अपके साथ विल्धर संबंद सुरूब हो गए इसके अंतरत दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है भूगोल अर्थात भूगोली के रणी अर्थात आपको जो स्थली छेत्र है और उसके साथ सागरी छेत्र उन दोनों को यहां पर इंपॉर्टन्स बहुत जादा में भूगोली के तोर भारत की सीमाओं को देखिए ते इसमें छेत्री और अंतराश्री संग्टनों के बहुत सारे चीज़े पढ़ना पढ़ते हैं इसमें G20 को ही देखें तो ऐसे 6-7 G20, G7, G4, G5, G10, G15 को पढ़ना पढ़ता है इसके अलावाद छेत्री अस्तर के देखें तो आजियान को पढ़ना है, व्रिक्स को पढ़ना ह दक्षन दक्षन व्रिक्स करे और पढ़ना है और अपकि संक्राइब पर आख अच्छा है को यहां पर हम देखें तो बहुत सारे जित्धों के उपजय संबन दिखा धी प्रथाब विश्य सुझेट विश्यूत भारत पाकिस्तान भारत पाकिस्तान का युद्थ भारत चायना ये इसे तरह वेदनाफ का युद्धों भारत और चाइनिज यूद। रश्या चेहते हैं कि शीरर्यूत धां उननictions प्रपिताद और कुछ नए युद्धों के शुरुआज कि कहीं अमेरिका के द्वारा इरां कर हमला ना कर दिया कहीं उत्तर कोरिया और अमेरिका का युद्ध हैं कहीं भारत और चाना फिर से ना लड़कर जें इन सारे के कारण किस तरीके सी परिस्टियां बदल सकती हैं उ और वहां पर AIR में بعدलते हैं जब भी परिस्टियां बदलते रहा है। कि भारत के दौरा आपने संब suption के बात करें कि यह तो भारत भारः चेंगे। कुछ बहुत बड़ी क्रैक की हैं कि अरब और इसराइल, सुलस्तीन, विवाद आपने सुने हैं लेकिन अभी हाल कि लाल अगर हम देखें तो अरब का ही एक देश यू-ए-ई ने इसराइल के साथ एक समझवाता है इससे क्या इसको कैसे देखें देखने को बहुत नार्मल तरीकर्ट यह तो हुतर है लिए अगर इसकी प्रिष्टभूम में जाए अरब और इसराइल का संग्रशों की कहानी अगर आपको पता है तो वहां पर उस परित्रिश से अगर आप देखेंगे तो यह बहुत बड़ा अंतराश्ट्री राजनीत में क्रैक कर दिया है क्योंकि इससे इसराइल के अगर यहां पर UAE जैसे अरब देशों के जो बिक्सित हैं या विकासी देश्यू हैं उनके साथ समन्द अच्छे बनते हैं तो पूरी की पूरी जो अरब प्राइजिक की पॉलिसी है वो चेत्रों साथी अरब के छेत्रों में वहां पर उसका प्रगुस तो चलता है लेकिन हाल प्लार हैं हमकर चेंजेस देखने को मिले हैं इस तरहीं से अपनी पॉलिसी में चेंजेस लेकर है इसके लाब एक चीज़ और देखें यहां पर पाकिस्तान को लेकर और भारत को लेकर अरब की अरब की फॉलिसी ने हमेसा पहली जो प्राथमिक्ता मिलती थी पाकिस्तान को मिलती थी लेकिन आज के समय में पहली प्राथमिक्ता कौन है शिव्ट हो गया अब भारत को देना चूच अब अचानक से तो ऐसा हुआ लगता है हुआ कि अगर कोई आपकी तरफ आपके साथ प्रेटर संबंद मेरे नहीं है और अचानक से अगर मैं आपकी तरफ आता हूं तो कुछ ना कुछ तो आपने एचीव किया कुछ ना कुछ ऐसा किया होगा जो साथ मेरी पिर्माद करी या मुझे वहां पर फायते देखने शुरू है तो भारत को करम देखें तो भारत के पास सबसे बड़ा प्रॉपिक क्या है आज यह में सिर्फ अरफ के द्रिश्कों से मां सोचिएगा वैश्वी के द्रिश्कों से सोचिए आज भारत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों रखता है अगरा इकोनामिकल ओके त्रेट व्यापार के लिए तो जापार आज त्रिश्कों से ही में अग्रिश्कों है और कुछ किसी को लगता है कि बहात और किसी द्रिश्कों से इंपॉर्टेंट है जी ओ और जी दो की पॉलिसी साथ भारत को जादा अन्य देशों को जादा कर्शिक लगती है भारत प्रीपॉंट से अच्छा और को कि आप अपने भारत के बारें क्या जानते हैं यह आपको दिखाएगा और भारत के बारें क्या सुच्छ तेंगर कि हैं पर nobody if they say anyुआ अट मॉशल अंड्रस्टैंडिंग किश और पर चुछे और नाउट करें कि तरह का तरीके तरीकास को प्रेसे थी की बारकर ताइफ मैंने आप इस पर्टनीं में क्या होता है यह ज़ाते सूनी जी क्या करें है सैन सुरक्षा की बात करती है अच्छा ठीक है सैन सुरक्षा की यहां पर बात की जा रही है कि सैन सुरक्षा हो सकता है कि यहां पर जादा भारत की क्या सैन सुरक्षा अच्छी है अगर अगर एक्विप्मेंट की हिसाब से देखें और टेक्निलोजिकल बेस्ट आप हम देखें तो भारत साइद अपकी उतनी एडवांस जो टेक्नलोजी भारत के पासाइद नहीं है तो दो चीजें जो भारत को सबसे जादा लोग वहां पर पसंद करते हैं सबसे पहले चीज़ भारत एक बहुत तेजी से उभड़ा हुआ एक वैश्विक मार्केट भारत की जनसंक्या कितनी है एक किसी और खुआ होस्ति जुदे जो देखें 2011 की दलगरना तो 21 देखें लेकिन अकर ही आख़ल प्लाव के बात करें तो 130 हम और 130 हम और जुदी क्रौस थे उद्वर्यवीना सुरू होगे तो वहां पर यह यह सारे जीजान में देखने इस बात दाई एट्स जादा एक वीर्टी कि हर एक व्यencieं कि कितिनी सारी वहां पर किसकते हैं कि आवश्वक्ताएं नीवस होती हैं कि आप जिसंधर में रहते हैं हों पे हर तरीके के और नहीं है तो आप चांथे हैं आप मार्केट को जो कि कह सकते हैं विश्वा दूसरा सबसे बड़ा मार्केट होने के बाव जो भारत यहां पर सब्क्राइब करने के सच्छम नहीं है अर्थात एक बहुत बड़ा खाली जगाया है दूसरे देशों के लिए कि वह आगर जिनके पास चंपता चंपता कैसी है बेटर टिकनलोजी की है सक्षम है भारत से जज़ादा उन्नग है वो क्या कर सकते हैं भारत के बाजार को वहाँ पर खपट का अपने सांसाधनों के खपट का एक रास्ता बना सकते हैं अब इस द्रिश्कों से आज के समय में सब के लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टन क्या है पैसर एक आंग्यक् सब्सक्राइब करें किसी संग्ठन की वाद करें उसको किसी भी चीज़ को रन करने के लिए क्या चाहिए पैसर आप कुछ भी बनाते हैं आप जो जौब क्यों देख रहना कि जौब क्यों पाना चाहते हैं एकनॉमिक सेटल्मेंट होना बहुत ज़रूरी है आप आईस पीस क्यों बहुत आहितना चाहिए कि आपना देख लोगों की वह ऑलाई हो जो एक फॉपना देखते हो लोगों की भलाई है आप रखते जरूर रोप्रांत तक तर लिए जैसे ओं को मिलती आप क्या करते हो सिर्फ पहले मैं, पहला कौन मैं, सरकार आपकी जे भरना सुर्ण कर चुकी होती है, अकांट फिक्जर स्टालरी फिल्स जाए, शाथी भी अगर नहीं होई है, तो बहुत अच्छी हो जाए, देहज में अच्छा कासा चीज पैसे मिल जाए, गाड़ी, बंगला सरकुष हो जा जाए, वह आपसे क्या हो जाती है, फोसों बूद है, और किसी के पास अगर है, लिए कीमीध स्टालरी फिल्स जाए, भी पैसम के लड़ा है, ओखरेंड फरकेट है, इतना जबतुच है, जबत प्रशे मिल प्रप्रप्राव है रहिष्वी कस्तर के 2050 की जिश्कों से उसे भी ज्यादा क्योंकि भारत 2050 तक विश्क की सबसे बढ़ी आपाद की करता है तो इसको पता है कि आगे चाहिए आपका निवे शुकर में करता हूं तो इसका हो सकता है आपके पैसा कमा के लाता को जो कमा के लाता है वो सबसे इंपॉर्टन पर्सका जिसे आप बार मोल नहीं ले सकते को कि वो किया कर सकते कि आपके आपने सकता हम रहे तो चाहिए तक है इसके पास बहुत है प्रहते हैं उन्हहने नहीं नहीं कि जिए तो वो तो बंदा बहुत अमीर होता है किसके भी इस प्रेंट्स के भी समझ नहीं है लेकि नहीं एक गरीब बच्चा है जिसको खाने के लिए पैसे भी जोगा वो मेहनत मज़़ूरी जाता है और उसके वज़के चार पैसे का आदर लाता है तो चार पैसे में भी वो फैसा अपनी पर्चनी जबता जाता है धर में बढ़ों के हाँ में तो इसके पास कि भारत को उतनी ही तेजी से आपके आस पास पास जो रिखे Jackson के उसके हो Jang और आपको भला बुरा कहने वाले भी उते हैं एक्जाम्पल के रूप में जो सबसे ज़्यादा भला बुरा कहना जाता है वहारत में हां बिल्दास होगी यहां कुझी सब्सक्राइब करें लिए पॉलिटिकल एंगल्स वाद करें तो पॉलिटिस यह जो होते हैं उनको सबसे ज़्यादा भला बुरा हम कहते हैं इसके बाद जो भी उससे नीचे हैं क्रेडिबिल्टी इनकी होगी ग्रिकेट में आए इसको इच्छा प्राइब को मतलब सब कुछ कह दिया जो भी आया आए आपके मतलब इस दिर आपको लुमों को लेकर हैं जिनको भी जानत हैं जिनके आप फॉलोवर्स हैं तो यहां पर चीज़ें नीचे जिस दिजो जानता है वो ऐसे ही तो यहां पर चीज़ें भी वैसे ही अभारत लिकसित हुआ तो चाइना जोल्ट पर पाकिस्तान जाए सब्सक्राइब कर दो यहां पर उसको बीडोड चपते हैं लेकिन मित परिस्तिशंडय का अधम Only की बदल जाता है परिस्तियों का फाइदा उठाना आना चाहिए और यह आपके अंदर होना चाही है इमान को वहां ही है एक चीज़ बहुत वामन होती है इगो और थोड़ा सा सेल्फ प्रस्पेक्ट को मिक्स कर देते हैं तो बड़ी समस्या आ जाते हैं हम नीचे नहीं करते हैं कई बार टीचर से जाता भी आपकी इगो होती है कभी कभी कुछ कह दिया जाता है व का सम्में आपसे ऐक्सक्राइशन बढ़ करने को सैटाएं आक से पोसक्ता है बाइसा कुछ तो उस दिल हो सकता है कि मैं कुछ आपको कुछ कह दूँ परसनली भी कुछ कह दूँ सामोहिक तोर पर भी कुछ कह दूँ एज ए यूमन बिंग जो हमारी जो साइकोलोजी है यूमन बिंग कभी भी सामोहिक तोर पर भरे समाज में अपने आपको जरीर होते हुए नहीं देश सकता है एक बहुत natural instinct होती है और हम सब के अंदर होती है ना मैं कर सकता हूँ क्योंकि मैं फील करता हूँ और एक psychology जो मैंने पड़ी है जो realistic है वो यह हम नहीं face कर सकते हैं कारान क्या पहले ची यह वहाँ आपको ज्यादा feel नहीं होगा जहाँ unknown person लेगे आपको ज्यादा कहाँ feel होगा जहाँ आपको जानने वाले 4 लोग हैं अगर वहाँ कोई आपको कुछ कह देए पिर तो मंदब सामने वाला और यह बहुत बाद हुए example wise school college में यह सब्स्रादा तो अदेर ची तो सब्सक्रादा जयुके माते हैं अगर अपिर खाली रह तो अगर आप तो अज होगा बाद की गांशाती है बाद मतं कहिए its कि श्कुल आजब जिल्स की वायवार था मारे पीटी टीचर था अनिलjak नेयुक्त वाधत की था पीटी टीचर था चिर अनल चर तो अगर आपको प्यूजेट खाली तो बहुत पॉमन से से बस्चा पाहर निकाजा भूमाता है याथे प्लेग्राम पर चला गया केमे के इफर तिश्य और वो क्या होते हैं खाली गूंते रहे किसी को फाग है तो धार दियो है और वो ऐसा नहीं कि घारते दे जारने का कि टंडा भी आता है और टंडे जार देता है तो उसमें ये मेरी जाने की बात है स्टोरी मुझे बाद में पता चली कि आप्टर मैंने जब फाप पास आउट तो उसके तींचा साल बात उनकी एक्षे से उटाई है तो बच्चों में फीट बाट ही अब ये रीजन क्या होत जरूनी के हर्स किसी की मेंटरल्टी एक जैसी होती है तो यहाँ पर ये चीज़ आपको आपको सामने वाला बोल रहा है वो आपको बहुत कुछ सिखाने के लिए वो आपके अच्छे के लिए बोल जाए है वो आपको जहाँ पर आप हैं उससे कहीं आगे देखना चाहिए और उसके कारण वो आपको बहला बुरा के रहा है कि साइध आप यहाँ पर जो कर रहे हैं सम्टाइम यह बहुत एक होता है आपको पढ़ते-पढ़ते किसी ऐसे फ्लो में चले जाते हैं यहाँ पर आप अपने राज से बटक जाते हैं कभी-कभी वो आपको सही जगा पिल पढ़ाई कि यह पांच से छे पीरियर्द मन्त बार आपके अंदर एक निराशा आती है और कौन सी निराशा आईगी यह पहले दिन की क्लास में है लेकिन आपको आएगी आप क्या कर रहे हैं आपको लगेगा आपने अभी तक जो पढ़ा है जो आप पढ़ रहे हैं आपक मेरा ध्यान नहीं लगता है पढ़ाई करने में और चुंते की मृती लगाता है सपड़ी नहीं उपाती सर तक पैका नहीं ड में लगती है और त्या करना चाहिए ऐस वह साइच है और ऐसा दिमाना एक क्यों आता है ज़नली है अभी कभी कभी आया को पढ़ने के एक तक के अब आपने आप 10-12 ग्रेशन किया गया है और कभी आपको बीच कभी आपको बीच करने के दौरान के बीच सेशन में कि क्या चल ला है क्या स्टड़ी हो पारी प्रोपर हो पारें इस एक भूलने लगने वाली ये बीमारी जो हम होती है अब आपके अपने सबसे इंट्रस्टिंग सब्जेक्ट वांस तो सबस्क्राइल को आपके अचितल है थोट भात करें अब अच्छा बदाइए अपने को अवाज आ रहे हैं नहीं आ रहा है कहानी अभी आज कुछ वैसे भी पढ़ने रहें, नहीं सुन लीजिए आपके भलाई वाली बात है, ठीक है, सोनी एकता जी, हिस्ट्री पॉलिटी, जिनको पॉलिटी है, देखि कहानी जब ही होती, एक human being बात है, आप छोटे बच्चे रहेंगे तो कहानी नानी से, नाना से, पहानी क्यों सुनते हैं, आज किसा में आपके, अप्री टाइं में आप मूविस जब्ली जाते हैं, फ्राइडे, फर्स जे, फर्स शो या वीकेंड, स्रइडे, संडे, संटाइम, नहीं करते हैं, बहुत ज़्यदा पढ़ाते हैं, क्या आप? रहत कि दोचीज़ा है आपने हैं, आजरा है, म áreas случае में पढ़ने कर्णाय, संटायमुगार्णain ऐसा कि पढ़ने कर्याक्यक्णाय 민주 पढ़ने को लेकर आदमें के सीरिस नहीं है तो पर कhenा और सुप्ढाय। कुछ जबने का रह दोगती है बताएगी वर्क्षप में एक चीज ध्यानखिए गा, आप की cycle में रूटीन जो डेली वसिस के साइक् ​ साइक्ल होती है, entertainment जरूर होती है, entertainment कुछ भी हो सकती है, जिसमें entertainment का मतलब समझते हैं क्या है, आप हर वेक्ति के लिए entertainment का मतलब अलब हो सकती है, सब्सक्राइब करना। जहां पर आप इपने आपको एंटर्टेंड कर पाएं और जो भी प्रॉब्लेट चल रहीं उससे कुछ समय क्लिए हों सारी चीज़ें आप भूल जाएं कारण क्या है कोई भी काम आप डेली बेसिस पे रोज सेम चीज़ सेम डेल पर सेम टाइम पर डेली करें कि कि तो इक चीज़ आती है उसको शंसे कहते ही गोड़ यह कि ह्तेम लाइफिते के वह जा अड़ी आप डेली आइगे पांच दिन बुलाने लगा के बज़ाएं और यही यहां से जाने के बाद चार अलग अलगा सप्जेट करने के बाद आपका दिमाघ हो होगा ना वो क्या हो जाएगा काम करने लाइक बचेगा मोस्तली नहीं कि दूसरी चीज़ के हैं सब्जेक्ट ऐसे एक जोग्राफी पढ़ाएंगे एक साइंस चलेगा फिर एफिक्स चलेगा आया थोड़ा सही है जाब है कि कहानी है लेकिन एफिक्स सिध्धान मूल्यों की क इतना सब को सिखा दिया जाया कि आपको मतलब रगें कि भात बाहर मुकरते ही दानुपूल में रहों तो जास पी जाधा कुछ करना नहीं लगता है कि मतलब दानपूर में करना है कोई आता जाता पकड़ने कि भईया लोग तो इसा भी काम आएगा दूसरी दरफ साइंस टेक पढ़ने के बाद लगता है कि आदम साइंस टेक्स को बनी गया मतलब आज घर में जाएंगे तो कोई जेनेटिक स्पोस कर देंगे और कल मतलब की ब जो भर बना हो गया पहले कि शौट आवा गया जो इसे यहां पर बना आगया तो आदमी अलगी फ्लो में चला है तो ये सारी चीज़ें क्या है प्रैक्टिकल होना अच्छी बात लेकिन जरुष से जाधा होना अच्छी बात नहीं है तो सयमित रहे सब काम करें तो मेरे कहन है घर पर जाने के बाद एक चीज आपसे जो कहा जाता है कि डेली यहां से जाने बहुत रिवीजन कर दूचेगा यह सिध्धान्त है या प्रैक्टिकल है हां कितने लोग कहते हैं ही यह प्रैक्टिकल करें घर कोरोजी कहती है साइक लोग बहुत कुछ कहती है। चुत नहीं है साइकोलोजी जब आप पड़ते हैं तो वहां पर बहुत सब्सक्राइब कहते हैं साइकोलोज के ओं यह हमें कि काम करनी की जो छमता काम करने की तरफिकान त्स liaison रहे के साथ साथ उसके प्रयोग करनी पी जो ठंगता है अगर वो परीज़ा सही नहीं है तो आप पिर आपके परेखा हो सकते हो लेकिन यहां से जाने के बाद आपको एक काम चरना है अब रिविजन करोगा को जो लिखाए गया होगा फिर पांप कॉपी में लिखाए गया हो बेस पढ़ने के लिए 20 पेज़ आपकी रिडिक्शनता है एक घंटे 20 पेज तो होगी है ना इस समय है और नहीं है एक घंटे 20 पेज पढ़ लेते हैं तो एक घंटे काम और जो आप सुबह से साम तक और अगले दिन फ्लास में आने के बाद पहले तक एक घंटा कभी वे आपनी के लिए रहने आए हैं रहने आए हैं रून लेकर कौन पैमिली वाइन एक साथ कह रहा है अच्छे तो लोग सास में रहता है एक चीज और आती है आपकी डेली गाई खाना बनाना राशन लेना मोल भाव करना और धीर धीरे घ्रहस्ती बसा लेना और प्रैक्टिस हो जाती ह आज कर यही कहा जाता है कि शादी बादी जब आपकी होनी जुरू हो जाती है तो हाँ पर कहता है अगर बच्चे ने यह कह दिया लड़के ने करता है जानदे क्यों करते हैं आपको सवल्यव मिल जया तो आप खभी न करें लिम क्या करें मद्बूरी कि बनाना पड़े तो क्योंकि आपके यह परिशान करते हैं फिर चीज ज्यान रखें एक प्रॉपर तीन चीज ज्यान रखें स्टड़ी प्रॉपर इटिंग प्रॉपर फूर कोई भी किसी भी दिंग आप लोग पैसे बचाने चक्कर में या एक्स्टा दिंग खर्द भी मत करिएगा जो फूर लीजिएगा वो प्रॉपर होने चाहिए और वो आपको बहुत सस्ती सस्ती चीजों में भी मिल गाता है उसके लिए आपको बहुत ज्यादा किसी जीम या टाइट वाली की चीजों को नहीं रखना है बहुत सिंपल सी चीज़ें आप रखोगे आपके खाने में दाल चाल करेकरने वाली बच्चें या एंटर्व्यों अगर आप देखें तो कहके कि चार गंटे सोते हैं रही तो इन मारे सामने तो विरोधाबास हो गया ना किसार 8 घंटा हूं कि 4 घंटा हूं यह तो इसका मतलब क्या होगा हर एक वियक्तिकी बहुत धिक शंबता भी अलग है तो यहां पर एक प्रॉपर खाना हगा और प्रॉपर स्टडी के बाद जो समय अच्छा आप अच्छे स्ट्डी कर पाऊंगे और अच्छे स्ट्डी करने के लिए और लायन जोता है इस्ट्रेस ना ले इसके लिए अच्छा खाना अच्छा निक्रीशन आपके लिए को बेली ना जाए वस्ट ये तीन चीज़ करें 24 गंटे को टीन चीज़े में डिवाइड करें खाने के लिए समय कब होगा कितने बज़े का होगा दूसरा पढ़ने का मेरा कहां से कहां तक समय उसके बाद जितना बढ़ता है वो किसके लिए है स्लिपिंग करें मंडे टूफ्राइडे संदे दो दिन एक्स्टाम यह रूटिं क्या होगा मंडे टूफ्राइडे को सट्रटे वसंडे का जो टाइम होगा उसमें एक जगा होनी चाहिए एंटर्टेन्मेंट और अगर आपके पास कोई बेस नहीं है एंटर्टेन्मेंट करें कुछ-कुछ माब भलन गए उसमें आता होबिस आती है है होबिस कुछ नकुछ को लिफो गए है नहीं है कोई होबीस तो जनरेट करना शुरू और अबस्तम क्या होता है खाली टाइं में आपको क्या करना पसंद है। अगर नहीं है, तो कोई न कोई एक ऐसी होबी है, या दो होबी है, जनरेट करना शुरू करो, और उस्टो वीकेंड में कुछ न कुछ टाम है, और एक चीज और है, होबी से रिलेटेट इंटर्वी में प्रश्न पूछे जाते हैं, और उसकी जितनी डीप नॉलेज आपके अ आपके अच्छा है, इक्जामपल वाइस, मानने जिए किसी को गाना सुनना पसंद, संटाइम गाने कितने प्रकार क्यों पुछ थे हैं, किस टाइप का गाना सुनन, आपको पसंद, उससे रिलेटेट कोई सौंग बताई है, कौन-कौन से सिंगर आपको पसंद, उनका कौन किस मूवी में ये गाना पसंद, इसके संगीत कार कौन है, होबी का मतलब ये हुआ, कि आप जिसके बारे में जानना चाहते हैं, सब कुछ जान देते हैं, जैसे किसी को क्रिकेट बहुत पसंद रहता है, किसने जीता है, सबसे ज़्यादा रन किसने बनाएं, सबसे ज़्या जानकारी होनी चाहिए, और दीव चाहिए, तो बैटे हो, एक घंटा निकाला है, आपके जो होबी उसके बारे में Google पर सब्सक्राइब, पढ़ लो उसके बारे में कुछ रखो, और ये चीज़ें क्या हैं, ये चीज़ें नहीं भूड़ोगा, किताब से इतर जितनी चीज जो की सायंस कहता है हुमन काम जो माइंड होता है, या कि जो सबसे ज्यादा जो लंबे समय समय तक चिज़ें याद रख पाता है जो इसकी अलगý समय होती, फर वहांपर आंपको ये चीज़ें क्या होती हैं, ज्यांदा लंबे समय तक रहते हैं दूसरा क्या है, sound जो चीजे आपे सामने हो रही हैं, उसके से related कुछ ने कुछ आपके दिमागे सुनने को मिलना है लगाता है आप उस पर हसते हो, रोते हो, sometime आप तोह पर शांत हो जाते हैं करभी तोहीं बहुत दुखी हो जाते हैं और उसके बाद, discussion होता है उससे अभी लेट अगर यही चीज, just movie वाला, अगर आप classroom में करने लगे तो आदा घंटा जैसे आपकी classroom, थेड़ घंटे की वी, break हुआ आगे चलके आप में, आप उसमें जल्ड हो जाओगे, दोस्त बन जाओगे, friendship हो जाएंजे बाहर गये, खाना खाते-खाते, आपने डिसकस कर लिया, अचा वो topic किया था है, उसको क्या मतलब हो था, इसको जाओगे लेटना, यह आपने बाद डिसकस कर लिया ना, तो घर जाके तो कहरे है, revision करना है, नहीं पर नहीं हो जाओगे कुछ भी ना करें, study को भुकों हाथ भी ना लगाएं, आपका काम हो गया, अगर उसके बाद भी जरूरत पढ़की एक बार देख लिया और आपका काम बहुत अच्छे स्पिनिश को, बहुत अच्छे स्पिनिश होगा, पढ़ना कर, जाने के तुरण बाद, कुछ घंटे बाद, सोने से पहले, या सुझे उठाएं, क्योंकि जब आप सोने जाते हैं, उससे पहले, एक माइंड जो कहता है, कि आप कुछ पढ़ रहे हैं, सोने से पहले, अगर आप कुछ पढ़ें, तो नीद अच्छी आती है, दूसरा, जब आप सोने जाते हैं, जो चीज आप पढ़ के लेटे हैं, वो आपके दिमाग में चलती रहती है, और सिर्फ प्रेश होगा, और वहाँ पर पढ़ी के जिए, मौस्टी आपको याद तो जानी के बाद 4-5 गंटे का आराम से ब्रेक दिलेगा, खाना बनाओ, खाओ, बाचित करो, सोने से जस्ट आपको आधा एक घंटा निकाला हैं, जितने आप प्रेविजन कर पाते हैं, किसी हो सकते आधे घंटे करें, कोई गंटे करें, तो दोड़ गंटे करें, पढ़े पर आप करता, लेकिन मुबाइल साथ में तब रखी हैं, जुछ से रेसेर्च किरें हैं, रेसेर्च केले मोबाइल को प्रेयोग पहुत ज़ certains कंटेंड हैं, जू मिले मिला हैं, जितना करेंट्से गे जुए एक चीज़ हो, मोबाईल कभी उस नहीं करना है, जब आप सोने जाने हैं, एक से रेड़ जन्ता पहले, मोबाईल साइड में रख दिजिए, जिससे जो भी बात करनी है, यहां से प्री होने के बाद, घर में बात करनी है, मम्मी से बात करनी है, पापा से बात करनी है, इसी सब परवालों को भी बताओं अगर आपको बात करने हैं तो आप दी कॉल कप करेंगे सिर्फ इसी बीच करने हैं इससे पहले मैं इस प्लास रहती है उससे बार में सोने जाता हूं जो पढ़ना हो था तो सिर्फ जड़ी आप उतना जल्दी आप दूसरों से फायता को मिन ना सूप हो जाए सबसे बेसिक पहलो है रूटीन जो जितनी जल्दी सिट कर ले गया जो जो जतनी जल्दी इसको फॉलो कर ले किया वो उतना जातो शॉक्सेस्ट्ट हुल में इसका चुआ कि आप नहीं करता सब्सक्राइब यहां पर इतना ही आपको करना है अजप जाना है बुक अपने पास रख लीजेगा इस यो कंटेंट है इतना यह आप इसको पढ़ समझ लिगा जोन्हीं आएगा वहां मंडे को मिलेंगे तो प्रहुँ करा यह वास काथ होगी स्टार्ट बेसिक państwa- implies होगी पहले चैप्टर आप पढ़ दीजेगा बेसिक पहलू है वहाँ पर उन सारी चीजों को लेकर बेसिक हम लिखेंगे नहीं वह सब आपको बता दी जाएंगे उनको आप हाइलाइट कर लिजेगा वह अपना फ्रेडिंग माँ लिजेगा दूसरी चीज ऐसा क्यों पुरानी चीजें सिर्फ आपके बेस के लिए कुश्चन पी आपको कह से आएगा तो हमें पढ़ना और लिखना द पादो ख्लियर हैं उनको के साथ आपका काम इतना होगा कि आप मेरे साथ बस चलते रहें आप मुझसे पीछे नहीं रह सकते हैं उससे आगे पांप ऐसे दिन जा सकते हैं अग्ट सबस्क्राइब दुस्रा बूख ली पढ़िए कर लिए अंपको पहले से करके आना है वाकितों अप्र माया पर हुई हैं उससे नहीं करेंगे पिसक्रविट और यह सभी ऑप्लैन बच्चे को भी यह इंप पहले हैं को भी पता दो आपको पीडियह घी रोगी है उ दूसरा बुक जो होंगी राजेस मिस्ट्रा की बुक लेनी है और इस बुक का जो पहरा चेक्टर वो बढ़के रखेगा नोट्स ट्रोकल लेके बैठेगा संडे मंडे को मिलेंगे तो वहाँ पर ये सारी चीज़ पर लेकर कुश्चन अंसर भी होंगे और आप लोगों को वहाँ पर फिर आपको समझाया जाएगा बैसिक क्लास होगी और हम उसको पढ़ेंगे तो आज के लिए फिर इतना ही मिलते हैं फिर मंडे को थैंके सुमझ